दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। अगर इसकी Front Elevation की बात करें तो आपको बहुत ही खूबसूरत देखने को मिल रहा होगा और इसी बारी बारी से डिस्कस करेंगे। <clears throat> हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, एक paid user हैं, उन्होंने हमारे इस मॉडल की डिमांड की थी और उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को मैं डिजाइन कर रहा हूँ। इसका साइज़ मैं आपको बता दूं, सबसे पहले थर्टी क्रॉस सिक्सटी, तीस बाई चालीस फीट, तीस बाई साठ में आपका ये मॉडर्न House Plan है। ये एक कोठी या विला टाइप का बोल सकते हैं। अगर आपके पास पर्याप्त जगह है तो बहुत ही बेहतरीन सा डिज़ाइन आप बना सकते हैं। हालांकि ये जो डिज़ाइन मैंने बनाया है थ्री साइड क्लोज्ड है, सिर्फ ओपन में फ्रंट में ही आपका ओपन है, तो उन्हीं का पूरा डिज़ाइन किया है। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं paid user, उनके कहने पर मॉडल डिज़ाइन की। इसी को आज हम डिस्कस करेंगे, इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर, तो इसे बारी बारी से बताएंगे और इसमें कितना क्या एरिया लगा है और कितनी कॉस्ट आएगी अप्रॉक्स में, मैं वो भी बताने वाला हूँ, क्योंकि इसका ग्राउंड और फर्स्ट और सेकेंड फ्लोर मैंने डिज़ाइन किया है। मॉडर्न अगर बात करें प्लान की तो प्लान आप भी देख रहे होंगे, बहुत अच्छा डिज़ाइन भी हुआ है। और यहाँ पर car parking वगैरह भी पार्क करने के मैं बता दूंगा, पूल वगैरह मैंने सारा झरना वगैरह भी कुछ लगा रखे हैं, फाउंडेशन वगैरह, तो इन्हीं को पूरा हम डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले हम आपसे गुजारिश ज़रूर करेंगे कि अगर आपने अभी तक small house plan को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। दोस्तों small house plan पर चैनल पर लगातार अपडेटेड वीडियो लाता रहता हूँ, आप लोगों की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वीडियो मैं लाता रहता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होते हैं। अगर आप कोई भी घर डिज़ाइन करवाना चाहते हैं अपना या डिज़ाइन करने की सोच रहे हैं तो यहाँ से आपको एक आइडिया मिल जाता है, या आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज कर सकते हैं। अब हम सबसे पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, इसका बारी बारी। सबसे पहले इसे जूम करके आपको दिखा देता हूँ, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिल जाए। अगर हम बात कर रहे हैं, ये आपका देखिएगा ट्राइंगल सा देख रहे हैं झोपड़ी टाइप बन रहा है, और ये इसकी रेलिंग है, ये देखिएगा ये विंडो के पार्ट्स हैं, और ये आपके पिलर हैं जो कि डायरेक्ट मैंने बीस फीट के अप्रॉक्स बनाए हैं, क्योंकि दो फ्लोर है तो दस फीट दस फीट के अप्रॉक्स एक फ्लोर है। और फ्रंट की बात करें तो फ्रंट से ये रोड होगा और साइड से आपका यहाँ पर क्लोज्ड होगा। फ्रंट के ये लगभग मैंने पंद्रह फीट जगह में पूरा ये डिज़ाइन फ्रंट का जो आप लोग देख पा रहे होंगे, ये ट्राइंगल और ये दो दो पिलर मैंने यहाँ पर डिज़ाइन किए फ्रंट में और दो दो पीछे है। और उसके बाद ये राउंड कलर की विंडो, इस पर क्या अभी अंदर है मैं दिखाने वाला हूँ। तो ये पूरा मॉडल फ्रंट में काफ़ी स्पेस है। अगर पार्क car parking भी करना चाहते हैं तो आप साइड में दोनों तरफ car parking के लिए अपना स्पेस बना लें, रेप बना लें और car parking भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है। मैंने ये जो ऊपर आप देख पा रहे हैं इसको आप अभी थोड़ा भूल जाएं, क्योंकि मैंने यहाँ पर वो एक साथ कंबाइंड करके बना दिया है, क्योंकि आपका अब हाउस जो प्लान स्टार्ट होता है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। ये आपका मेन डोर है, यहाँ से आप एंट्री करते हैं। इसके बाद आप आ जाते हैं डायरेक्ट अपने घर के अंदर। आपको ये एक कॉर्नर पर राउंड कलर का आप ये देख पा रहे होंगे विंडो सा लगा है राउंड कलर का, इसमें दो दो विंडो दी है मैंने। और इसमें आप या तो अपना एक पूजा घर बना लें या झरोखा टाइप का जो भी चाहे वो बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जगह ज़्यादा तो नहीं है लेकिन पर्याप्त जगह है। आप पूजा घर बना सकते हैं दोनों तरफ, या आप एक स्टोर रूम जो भी चाहें, क्योंकि ये मॉडर्न House Plan है। फ्रंट में आप अगर ज़्यादा चीज़ें नहीं रखें, ओपन ही रखें तो ज़्यादा बेहतरीन रहेगा। इसका जैसे आप एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको घर में एक कंबाइंड यहाँ पर ये अटैच्ड लेटरिन और बाथरूम यहाँ मिल जाता है, एक अटैच्ड स्टोर यहाँ पर मिलता है दोस्तों। ये मैंने जो स्टेयर्स है इसके नीचे आप स्टोर रूम एक बड़ा सा बना ले, स्टेयर्स जो है आप यहाँ से चढ़ेंगे और यहाँ आएंगे। इसके बाद ये तो अटैच्ड लेटरिन और बाथरूम, ये आपका स्टोर रूम, ये स्टेयर्स। इसके बाद ये आपका एक गेस्ट रूम बड़ा सा मिल जाता है और ये आपका बड़ा सा किचन। इसके बाद आप काफ़ी जगह मिलती है। और सबसे फ्रंट पीछे की बात करें तो दो आपको मास्टर बेडरूम मिलते हैं जो कि पंद्रह बाई पंद्रह के अप्रॉक्स है। टोटल एरिया चौड़ाई की बात करें तीस फीट है तो उसमें दो रूम क्रिएट किए लगभग साढ़े चौदह या चौदह फीट का चौड़ाई होगा। और सबसे पीछे की बात करें तो दो आपको attach let and bath separate मिल जाते हैं अलग अलग रूम के लिए। बीच में मैंने ये दोस्तों वॉश एरिया बना दिया है जहाँ पर पीछे जाल रखवा देंगे और छत पर, छत से आपका रोशनी आएगा, वेंटिलेशन भी प्रॉपर तरीके से होगा। तो पीछे वाले रूमों में और लेट एंड बाथरूम में प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन होगा। अगर आप यहाँ वेंटिलेशन करना चाहते हैं तो आप बीच में जाल रखवा दें या फ्रंट का आपका डोर है बड़ा सा डोर लगवा दें तो यहाँ से वेंटिलेटेड होता रहेगा। और ये ऑलरेडी मैंने जो विंडोज क्रिएट की हैं दोनों, ये ऑलरेडी पहले से वेंटिलेटेड है क्योंकि यहाँ पर दो दो विंडो सेपरेट मैंने दे रखी हैं। तो मेन डोर से एंट्री करने के बाद आपको मिल जाता है एक लेट एंड बाथरूम इधर, एक गेस्ट रूम, फिर इसके बाद स्टोर रूम, स्टेयर्स, किचन और दो मास्टर बेड बेडरूम आपको मिलता है और दूसरे पीछे भी अटैच लेट एंड बाथ मिलते हैं, साथ ही साथ आपको वॉश एरिया भी मिल जाता है। <clears throat> तो ये तो फ्रंट का डिज़ाइन हो गया। अगर हम बात करें और मैं समझा दूं, जब ये पिलर बनते हैं, अगर आप डायरेक्ट दो मंजिल बनवा रहे हैं तो डायरेक्ट लंबा सा पिलर थोड़ा अच्छा लगेगा और डायरेक्ट दोनों पिलर बनवाएं। और ये आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं ये भी मैं ट्राइंगल है, ये मैंने एक ही साथ कंबाइन करके बना दिया था, इस वजह से आपको दिख रहा होगा। हालांकि ये ग्राउंड फ्लोर में ये नहीं दिखने वाला है क्योंकि ये सेकंड फ्लोर पर बना हुआ है। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर के एरिया हो गया। यहाँ पर मैंने देखिएगा ये वाटरफॉल वगैरह सा लगा दिया है, झरना टाइप का, जिससे आपका थोड़ा अच्छा और देखने को मिल जाए। तो ये ग्राउंड फ्लोर के डिज़ाइन हो गया। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। First floor same to same है, कुछ भी चेंज नहीं किया, वही जो ग्राउंड फ्लोर था सेम है। और बस आपको जो चेंजमेंट मिलेगा, ये यहाँ पर मैंने डोर जो है डिफरेंट दे दिया है, ग्लासेस का डोर दे दिया है, जो आप बाहर से वेंटिलेटेड होगा, ग्लास अपना खोल दे तो पूरा घर आपका वेंटिलेशन होता रहेगा। पीछे आपका ऑलरेडी जाल पहले से ही रखा है तो वो भी वेंटिलेशन होगा। लास्ट फ्लोर पे मैंने कुछ डिज़ाइन किया ही नहीं है, चारों तरफ बाउंड्री कर दी है और ये बस ग्रिल लगा दी है, ये राउंड कलर के ग्रिल इधर, राउंड कलर के इधर, और ये आपका ग्रिल इधर, और ये ट्रायंगल सा आप शुरुआत से ही देख पा रहे होंगे। तो यही पूरा मॉडल तीस बाई साठ में क्रिएट किया। हमारे एक paid user थे, उन्होंने डिमांड की थी ऐसे मॉडल की। तो अगर आप हमारे चैनल से अभी तक जुड़े नहीं हैं तो ज़रूर जुड़ जाएं। और मैं दोस्तों एक पेड सर्विस भी देता हूं, सभी को बता पता होगा। अगर आप कोई भी घर या डिज़ाइन करवाना चाहते हैं तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर कांटेक्ट करें। व्हाट्सअप नंबर है, आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वहाँ पर घर क्रिएट करते हैं हम। आप जो भी चाहते हैं वैसा क्रिएट करते हैं, आपसे बात करके इसके बाद आप रिक्वायरमेंट लेकर ही घर क्रिएट करते हैं। लेकिन वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है और रेस्ट जो रिमेनिंग पेमेंट होता है वो घर क्रिएट करने के बाद मैं आपको देता हूँ लेता हूँ। तो ये पूरा प्लान थर्टी क्रॉस सिक्सटी का कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक से जरूर करें। अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है इस वीडियो के संबंध में तो आप हमसे पूछ सकते हैं, या आप हमारी पेड सर्विस का भी एक बार इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश फिर से करेंगे, अगर आपने small house plane को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.